Sex Mein Manimala Kya Hai? ये मणिमाला आपने शायद नहीं सुना होगा, लेकिन आज सुन लीजिएगा। सेक्स के गुरु जिन्हें हम कहें ऋषि वात्स्यायन, जो आध्यात्मिक सेक्स की तरफ इशारा करते हैं, उन्होंने एक बहुत अच्छा ग्रंथ लिखा था जिसका नाम कामसूत्रा है। उसमें उन्होंने बताया है मणिमाला के बारे में। मणिमाला क्या है वो आज इस वीडियो में आप जानिएगा। अंत में मैं ये भी बताने वाला हूं कि मणिमाला क्या आप बना सकते हैं। बिल्कुल। सबसे पहले जानते हैं कि मणिमाला जब पुरुष या महिला कामोत्तेजित होकर के, होश या शुद्ध बुद्ध कई बार खो करके जब अपने साथी के अंगों पर दांतों से कट बना देती है या इतना गहरा दांतों से चुंबन लेते हैं जिससे निशान पड़ जाएं और वो निशान इस तरह से माला की तरह बन जाएं, अर्थात वो एक लड़ी में लड़ी में निशान बना दे दांतों से या चुंबन से, तो उसे मणिमाला कहते हैं। और इसमें दर्द नहीं होता है क्योंकि उस समय दोनों साथी इतने ज़्यादा भावोवेश में या इतने ज़्यादा उसमें कार्य में काम में रत होते हैं कि कई बार अचेतन रूप से ही उनसे छाती पर या बाकी शरीर के हिस्सों पर कट लग जाते हैं। और जब कट एक लड़ी में या एक सीरीज में लगाए जाते हैं तो वो मणिमाला कहलाते हैं। ये छाती पर भी हो सकते हैं, थाइज पर भी हो सकते हैं, या कई बार अन्य जो स्थान हैं वहां पर ये मणिमाला, वहां पर ये, वहां पर मणिमाला बन जाती है। ज्यादातर मणिमाला पार्टनर बनाते ही नहीं है क्योंकि उन्हें लगता है कि ये तो जानवरों का कार्य है, कोई इंसान किसी को कैसे कट कर सकता है, कैसे दांतों से काट सकता है। लेकिन जो भरपूर आनंद लेते हैं, जो स्पिरिचुअल सेक्स के रास्ते पर जाते हैं, कई बार वो ऐसा कर देते हैं और वही असली क्लाइमैक्स को, सच्चिदानंद को प्राप्त कर पाते हैं। असली चरम सुख को वही छू पाते हैं जिनके मन में भ्रांतियां नहीं हैं, जो डूबना जानते हैं, जो पूरी तरह से समुद्र में जैसे डूब गए हों, सारा संसार रुक गया हो, एक ही चीज पर केंद्रित हो गए हों, इसे ही आध्यात्मिक सेक्स कहते हैं। यही ध्यान है, यही परमात्मा है। जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।